स्टिचिंग मेट इजी पिछरी वीडियो में हमने आपको इस गरारे की कटिंग दिखाई थी आज स्टिचिंग कंपलीट करके दिखाएंगे तो आज शुरू करते हैं यह गरारे का बोटम पार्ट है एक और यह अपर पार्ट है उपर वाला हिस्सा वीडियो अगर आपने इसकी कटिंग की नहीं देखी तो वह देखने तो आपको समझ आजाएगी कि यह दुनों कौन-कौन से पार्ट है यह उपर वाले पार्ट देखने में हाफ पेंट की तरह लगते हैं पहले बोटम पार्ट के लंबा बखिया करके सलाइन लगानी है दो ताकि इसको चुलट डाल सकें इसकी एकिये वाली साइड है और दूसरी है पाइपिंग वाली साइड थी इस साइड से स्क्रिचिंग शुरू करने हैं इस सलाइ लगा के अब दूसरी चुरू किया दोनों सलाइन लगा के अब दूसरी चुरू किया है इसको मैं दोनों तरफ से पुल्टी साइड से दागे पकड़के इस तरह बैक साइड से दूसरे किनारे से भी बैक साइड से पकड़के दागे खेंचेंगे इस स्टफ को हैंडल करना भी जड़ा मुश्किल है इस स्टफ को हैंडल करना भी जड़ा मुश्किल है कर्सक्त दो पक पकड़के हैं कि अलिड़ा है उड़ा है अलिड़ा आपकर है अलिड़ा इस मों भी जड़़ आए आए कर दो यह पर पार्ट है हाँ यह पर पार्ट है इसके साथ बराबर करना है जितनी भी चुना डाली है ना इसके बराबर करना है इस तरह साइज देख लेते हैं फिर यह जैसी कर लेंगे तक्रीपन पूरी है यह थोड़ा इस तरफ ना नीच गर के इस तरह यह देखिए यह पूरा अब यह जो किनारा है ना यह बला यह इसके उपर आएगा इस तरह ऐसे उपर राखके इसको स्लाई लगा देंगा अब इसे इसके उपर राखके दो स्लाई यह इसलिए लगाई थी कि चुगर्टे जासी आती है इसे राखके आप इसलिए यहां स्लाई लगा देते हैं अगर एक स्लाई लगाएं तो है यह की लगाऊंगी नहीं अच्छा फिर वह ठीक नहीं आती बराबर की नहीं अगर एक स्लाई लगाएंगे ना तो इसको पकड़े बार बार ऐसे खेंचना पड़ेगा आप यह देखें बिलकुल सीधा आ रहा है फ्राक बनाने हो बच्चों के स्लीव्स बनाने हो इस तरह फ्रील वाले तो इसी तरह स्लाई लगाती है दो बखिये के साथ और मैं आपको याद करवादू कि अगर आप नए वीजिटर है तो प्लीज इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करने अगर वीडियो अच्छी लगे तो और लाइक और कमेंट भी कर सकते हैं यहां एक और स्लाई लगा देती इसके उपर अच्छी तरह फ्रील अच्छी तरह अगर ना भी ओवर लाग करें तो दागे निकलते हैं पकी हो जाती है स्लाई यह इस तरह से हैं देखें ऐसे है और नीचे यह आ गई नीचे से मौड़ने की भी जरूरत नहीं पाइपिंग लगी थी इसलिए नीचे कोई स्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ी इसी तरह यह तियार हो गी है और यह पार्ट है इसका अब मैं दूसरा तियार कर लेती हूं फिर आपको दिखादी हैं दो स्लाई यह लगाके और इसको इस तरह से खैंच के सेट कर लिया है पूरा अब मैं इसको नाब के पूरा कर लेती है इसके साथ अगर थोड़ा फरक हुआ तो वो दूबारा सेट कर रहे हैं थोड़ा सा फरक है वो खैंच लेते हैं तो मेरे पास फैंसी तुपटे और भी पड़े हुए हैं तो मैं उससे और भी ड्रेस तियार करके दिखाऊंगी आपको कमेंट करके आप बता दीजिएगा क्या आप कौन सा ड्रस बहना चाहते हैं या कौन सा वीडियो आगे देखना चाहते हैं इस तरह दर्मयान में रखना है निचली स्लाई के साथ बिल्गुर्ण कर दो कर दो कर दो कर दो प्रूस यह इसकी दूसरी साइड भी त्यार हो गई है अब इसको पकड़के यह देखें यह उपर वाला है यह उपर वाली साइड है यहां लास्टिक आएगा और यह नी आसन या करोच वाली साइड है और यह नीचे बोटम साइड ठीक है इसकी मैं स्लाइड लगा देती हूं पहले यह देखें ऐसे पकड़के इसे नीचे से शुरू करते हैं पहुंचे वाली साइड से शुरू किया है यहां से पकड़के इस तरह बिलकुल एक जैसा जोड़ लेना है इसे चाहे आप पिन लगा ले या ऐसे ही अच्छी तरह पकड़के रखें और इस तरह स्लाई लगा लें यह दूसरी साइड है इसी तरह आपस में जोड़ लेने हैं आप देखें रेडि मेड हरीती हैं तो कितना महिंगा मिलता है अबर आरा है अगर यही आप किसी फैंसी तुपटे से पराने तुपटे से बना लेते हैं तो कपड़ा भी अच्छा होगा और आपके पैसे भी बचेंगे अब इलास्टिक डालना है अब यह क्रोच जोड़ना है क्रोच साइड जो है यह वाले इसको इन दोनों को इस स्लाइस से मिला के यह देखें इस स्लाइस से मिला के इस तरह पकड़ना है क्या है मैं आज से यह देखिए, मैं इसको सीदा करके दिखाती। इसको अब नेफे वाली साइड फोल्ड करेंगे। स्लाई लगाती है। इसको मैं बाद में डाल लूँगी इसमें। मैं बाद में बाद में बाद में बाद में बाद में जाज़ा रहा हुआ है। इतना इतना मैंने मोल लिया है। यह तक्रीब रेड इंच के करीब है रेड इंच तक यहां से शूरू करना है रेडिमेंट रॉग्जर्स में जिस तरह से इलास्टिक बैंट बना होता है वो अगर आपने देख रहे हैं तो अरे बिक्षर बार यहां सी गड़ पैंट वाली वीडियो देख लिए उसमें पूरी डुटे देख से बतावे हैं समा दो मीटर दपटे का कपड़ा था और आप देखें कितना अच्छा गरारा बढ़ा है यह मैंने एलास्टिक के लिए छोड़ दिया बस कंप्लीट हो गया है यहां से तांग नहीं है बिलकुल यह ट्राउजर की शेप का यहां से है थैंक यू सो मच पूर वाचिंग वीडियो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को क्लिक करेंगे ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करें